Tarak Mehta ka ulta chashma पंद्रह सालों से ज्यादा समय से चल रहा एक पॉपुलर टीवी शो रहा है। आज इस आर्टिकल में जानेंगे शो के सभी किरदार दर्शकों को एंटरटेन करने के लिए मेकर्स से कितनी फीस वसूलते हैं। Tarak Mehta ka ulta chashma में jethalal का रोल निभाने वाले दिलीप जोशी शो में सबसे लोकप्रिय किरदारों में से एक है। पिछले कुछ सालों दिलीप जोशी ने हर घर में अपनी पहचान बना ली है। रिपोर्ट्स के मुताबिक एक्टर टीवी सीरियल के हर एपिसोड के लिए लगभग एक डॉट पाँच दो लाख रुपए चार्ज करते हैं। मुनमुन दत्ता, जिन्हें tmkoc में बबीता जी के नाम से जाना जाता है, को उनके चुलबुले किरदार और स्टाइल के लिए पसंद किया जाता है। फैंस को उनकी ऑनस्क्रीन केमिस्ट्री और jethalal के साथ दोस्ती अच्छी लगती है। जानकारी के अनुसार एक्ट्रेस Tarak Mehta ka ulta chashma के एक एपिसोड से पचास हजार से पचहत्तर हजार रुपए के बीच कमाती है। तनुज महाशबरे tmkoc में अय्यर का किरदार निभाते हैं, जो प्रति एपिसोड लगभग पैंसठ हजार रुपये लेते हैं। वह 2008 में इसकी शुरुआत से ही शो का हिस्सा रहे हैं और अपने किरदार और jethalal के बीच एंटरटेनमेंट के लिए जाने जाते हैं, खासकर बबीता जी को लेकर। सोनालिका जोशी ने tmkoc में भिड़े की पत्नी माधवी का किरदार निभाया है, जो गोकुलधाम सोसाइटी में अपने अचार और पापड़ बिजनेस के लिए जानी जाती है। बताया गया है कि वह अपने किरदार के लिए प्रति एपिसोड पैंतीस हजार रुपये वसूलती है। इसी के साथ tmkoc में sonu का किरदार निभाने के लिए एक्ट्रेस पलक सिद्धवानी भी काफी पॉपुलर है। सीरियल में वह sonu आत्माराम भिड़े के किरदार में नजर आती है। रिपोर्ट्स के मुताबिक sonu एक एपिसोड के 20 से तीस हजार रुपए चार्ज करती है। इसी के साथ शो में पॉपुलर किरदार बापूजी उर्फ चंपक लाल गरा के लिए पहचाने जाने वाले अमित भट्ट कथित तौर पर प्रत्येक एपिसोड के लिए लगभग सत्तर हजार रुपये चार्ज करते हैं। शो के फैंस jethalal और टप्पू के साथ उनके प्यारे रिश्ते की काफी तारीफ करते हैं। पोपटलाल के नाम से मशहूर श्याम पाठक अपने किरदार के लिए प्रति एपिसोड लगभग साठ हजार रुपये कमाते हैं। वह शो में एक पत्रकार की भूमिका निभाते हैं और अपने किरदार के लगातार कुंवारेपन और शादी की तलाश के लिए फेमस है। पोपटलाल की हरकतें दर्शकों का मनोरंजन करने में कभी नाकाम नहीं होती है।
दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।